स्री जितन्द सिंग सेखावत, उप कमांडेंट, बाहर से प्रधार है हमारे अतिती गंड, अधिनस्तर दीरकारी गंड, जवान साथियों, एवं फैंबली मेंबर्स वा प्यारे बच्चों, मैं आज के इस आयोजन में आप सभी का स्वागत्वा अभी नंदन करता हूँ, आज हम 26 वाहिनी का बार्वा इस्ताफना दीवस मनाने जा रहे हैं, वाहिनी का इतियास कुछ इस प्रकार रहा है, ग्रह मंत्राले के आदेश के अनुसार, 15 दिसंबर 2010 को या वाहिनी इस्ताफित हुई थी, सबसे पहले बीरपूर, जिला सिफोल, राज बिहार में इसकी इस्ताफना हुई, वा की लोकेशन प्लान, यानि इसका प्रमुकिस्थान योजना के अनुसार, इसकी कील एकोशन प्लान फिक्स हुआ था, रेंग को, जो की जिला पुर्वी सिक्किम, राज जिस सिक्किम में पढ़ता है, जिसके बाद यूनिट ने CRPF स्रीनगर 127 वी वाहिनी से, अपने कर्तवियों का प्रभार समाला, स्रीनगर इकाईब में कारिकाल के अहुदी के दोरान, स्कार ड्यूटी, लो एंड ओडर ड्यूटी, स्री अमर नाज जी आत्रा ड्यूटी, महित्पूर्ण प्रतिष्टानों की सुरक्षा, वी आईपी निवाज ड्यूटी, आदी का प्रभावी ढंग से इस वाईनी ने निर्वाएन किया, स्रीनगर में अपना कारिकाल पुरा करने के बाद यूनिट, दसवी बटालियन SSB माल बजार से 16 अपरेल 2016 को यहां कारिवाल समाला, तब से वाईनी यहां पर इस्तापित है, जिसमें पशिब मंगाल के तीन जीलो, जब चार्ज लिया था पशिब मंगाल के तीन जीलो, एक पुर्वी सिक्कीम, डार्जिलिंग और जल्पाई गुडी में भारत भूटार सिमा पर काम करना शुरू किया, बाद में फ्रंटियर के आदेश अनुसार, 9 जनवरी 2018 को, 6 बीओपी का चार्ज इस वाईनी ने 69 बीन रैंक फोकुस होपा, वह 17 बटालियन से 2 बीओपी का चार्ज लिया था, जो की इला और जिती फॉर्वर्ड, जो हमारी एक अलग एक सिस्पे पढ़ती है, उनका चार्ज इस वाईनी ने लिया, वर्दमान में इस वाईनी की 14 बीओपीयां हैं, जैसा आप सभी भली बाती जानते हैं, जिसमें 11 कलिंग कॉंग जिले में, वा तीन जलपाई गुडी जिले में हैं, इसके अलवा इस दोरान कई ड्यूटियां की, जैसे जम्मू एं कस्मीर में स्री अमरनाच जी आत्रा, आर्टिकल 370 अप्रोकेशन के दोरान जो ड्यूटियां की वो, इसके अलवा इलेक्शन ड्यूटि, वा अधर आईएस ड्यूटि जो भी हमें हायर हैड़क्वाटर या अच्छा योगदान रहा, आगे भी मुझे पूरी उम्मीद है और विश्वास है कि हम सभी मिलकर इस वाहिनी को और उचे इस्तान पर ले जाएंगे और वाहिनी का नाम रोशन करेंगे, उन्हां आप सभी को वाहिनी इस्तफना दिवस की भार्दिक शुप्रामना है, जैह धन्यवाद सर, इसके बाद बच्चों का कॉंपिटिशन शुरू होगा, सबसे पहले जलेभी रेस, पाच साल तक के बच्चे झाल तक के बादी जान सकतो होगाई, प्रॉबाद स्भाद का SAY घ्र झाल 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 झाल